25 दिसंबर 1876 को कराची के wazir mansion में सेकंड फ्लोर पे पैदा होने वाला एक बच्चा, जिसने बर्रे-सग़ीर पाक हिंद की तकदीर बदल के रख दी, उसी की बायोग्राफी को आज हम डिस्कस करेंगे। So there is a lot of information in this video. Before we go into details, subscribe कीजिए हमारे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, and click on bell icon for the latest information. Today we will discuss the biography of Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah, the great leader of Islamic Republic of Pakistan. सबसे पहले हम देखेंगे इनकी early life. Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah, as we discuss earlier, कि 25 दिसंबर 1876 को कराची में पैदा हुए एंड उनका नाम Muhammad Ali jinnah भाई था। Quaid e azam Muhammad Ali jinnah सात बहन भाई थे। उनके जो फादर थे उनका नाम पूंजा जिन्ना था, जो कि कराची में ताजिर थे, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिज़नेस करते थे, कॉटन का, वूल का, ग्रेन्स का और दूसरी चीज़ें बेचा करते थे। उनकी वालदा का नाम मिठी बाई था। Quaid e azam Muhammad Ali jinnah जब पैदा हुए अंडरवेट थे, सबसे बड़े थे अपने बहन भाइयों में, अपनी माँ के लाडले थे। उनकी एजुकेशन की बात करते हैं। His mother insisted to attend Sindh Madrasa, उनको सिंध मदरसा में दाखिल कराया। उन्होंने अपनी अर्ली एजुकेशन वहाँ से ही हासिल की, लेकिन उसके बाद उन्हें क्रिश्चियन मिशनरी हाई स्कूल में दाखिल करवा दिया गया। Quaid e azam Muhammad Ali jinnah की एक आंटी उनके पास विज़िट करने के लिए आई बम्बई से। उन्होंने कहा कि Muhammad Ali jinnah को कि आओ मेरे साथ तुम बम्बई में जाके पढ़ो। वो Quaid e azam ने बहुत इंसिस्ट किया, माँ के लाडले थे, माँ नहीं जाने दे रही थी, लेकिन फिर भी वो चले गए। वहाँ पे उन्होंने कुछ देर पढ़ा, 11 साल की उम्र में वापस कराची आ गए और मिशनरी स्कूल में इधर दोबारा एडमिशन ले लिया। Quaid e azam Muhammad Ali jinnah London जाना चाहते थे, लेकिन उनकी वालदा उन्हें दूर नहीं करना चाहती थी। 15 साल की उम्र में Quaid e azam Muhammad Ali jinnah की शादी कर दी गई ताकि ज़िम्मेदारी बढ़ने की वजह से वो लंदन जाने का जो अपना इरादा है वो तर्क कर दें। उनकी शादी 14 साल की एमी बाई से की गई, जो कि उनकी फ़र्स्ट कज़न भी थी, लेकिन फिर भी वो अपने इरादे से पीछे नहीं हटे और वो मिशन हाई स्कूल से अपनी तालीम मुकम्मल करने के बाद लंदन चले गए। वहाँ पर उन्होंने कानून की तालीम हासिल की, उन्होंने लॉ पढ़ा वहाँ पे जाके। अब जब वो वहाँ पे लंदन में ही थे, पीछे कराची में एमी बाई का इंतकाल हो गया, जो कि Quaid e azam की पहली बीवी थी, तकरीबन एक दो साल के बाद ही। और न, ना सिर्फ उनकी जो एमी बाई उनका इंतकाल हुआ, बल्कि उनकी जो वालदा थी वो भी उनके लंदन के स्टे के दौरान ही वफ़ात पा गई। Quaid e azam Muhammad Ali jinnah ने अपनी लीगल प्रैक्टिस जो है वो 1896 में शुरू की एंड जब उन्होंने अपना बार लॉ का एग्ज़ाम पास किया तो वो हिस्ट्री के सबसे यंगेस्ट स्टूडेंट थे लॉ के, जिन्होंने लॉ का एग्ज़ाम पास किया और वो वकालत कर सकते थे and youngest ever to be accepted as the barrister. वो अपनी लॉ डिग्री के साथ बर्रे-सग़ीर में वापस आ गए और उन्होंने बम्बई हाई कोर्ट में अपनी वकालत शुरू की in August 1896। He was one of the best lawyer in the subcontinent at that time. उन्होंने बहुत से जो इम्पोर्टेंट केसेस थे वो जीते थे। बम्बई हाई कोर्ट में उन्होंने एक कॉकरोच केस एक जीता, जिसके बाद he was emerged as outstanding lawyer in the subcontinent. Marriage life की बात करते हैं। Quaid e azam Muhammad Ali jinnah ने अपनी ज़िंदगी में दो शादियाँ की। उनकी पहली शादी उनकी Quaid e azam की पंद्रह साल की उम्र में हुई, जिनकी उनकी जो बीवी थी उनका नाम emibai jinnah था और वो अठारह सौ बानवे से अठारह सौ तिरानवे यानी एक एक डेढ़ साल उनकी शादी रही और वो वफ़ात पा गई थी। उनकी जो दूसरी बीवी थी Rattanbai jinnah या फिर मरियम जिन्ना, दो नाम हैं। उन्नीस सौ अठारह में उनके साथ शादी हुई और उन्नीस सौ उनतीस में उनकी वफ़ात हो गई और दूसरी बीवी से ही इनकी एक सिर्फ एक बेटी थी, उनका नाम Dina jinnah है। पॉलिटिक्स में Quaid e azam आए, वो एक आउटस्टैंडिंग लॉयर थे एंड नाइनटीन फोर्टी तक उन्होंने अपनी वकालत जारी रखी। उन्नीस सौ चार में उन्होंने इंडियन नेशनल कांग्रेस में पहली एक मीटिंग अटेंड की और उन्नीस सौ छः में फिर उन्होंने कांग्रेस को ज्वाइन कर लिया, क्योंकि उस वक्त कांग्रेस ही सबसे बड़ी हिंदुस्तान की जमात थी। उसके बाद कांग्रेस जो है दो हिस्सों में बढ़ गई। उन्नीस सौ सात में एक मॉडरेटर ग्रुप था, एक एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप था, तो Quaid e azam Muhammad Ali jinnah moderator group की तरफ चले गए और वो मॉडरेटर ग्रुप ऐसा था जो कि हिंदू मुस्लिम यूनिटी की बात करता था। Quaid e azam Muhammad Ali jinnah शुरू से ही हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के सपोर्टर थे। जब उन्होंने रियलाइज़ किया कि कांग्रेस सिर्फ हिंदुओं के लिए ही काम करना चाहती है और उन्हें मुसलमानों की बिल्कुल परवाह नहीं, तो उन्होंने कांग्रेस को छोड़ा और नाइनटीन ट्वेल्व में Muhammad Ali Jinnah attended a meeting of All India Muslim League. फिर उन्होंने पूरी उम्र मुस्लिम लीग के लिए ही काम किया और वो मुस्लिम लीग के प्रेसिडेंट भी बन गए लेटर ऑन। उन्नीस सौ तीस में उन्होंने राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस भी लंदन में मुस्लिम लीग को रिप्रेजेंट करते हुए अटेंड की। उन्होंने दो मीटिंग्स वहाँ पे अटेंड की, वो अलग बात है, उसका कोई नतीजा नहीं निकल सका। उन्नीस सौ उन्नीस में जब तहरीक अदम तआवुन या नो कोऑपरेशन मूवमेंट गांधी ने स्टार्ट की, तो तब भी Quaid e azam ने गांधी की मुखालफत की, क्योंकि Quaid e azam एक कॉन्स्टिट्यूशनल इंसान थे जो कि कानून की बालादस्ती पर यकीन रखते थे और गांधी चाहते थे कि वो चूँकि वर्ल्ड वार वन चल रही थी और वो चाहते थे कि अंग्रेज़ों को मजबूर किया जाए और अपनी बात मनवाई जाए, बट Quaid e azam तब कॉन्स्टिट्यूशनल इंसान थे एंड he believed के गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ तब नहीं जाना चाहिए था इन एन इलीगल स्टेप। इसी वजह से तब गांधी को कैद भी हुई। Lahore resolution and later on उन्नीस सौ चालीस में एक resolution लाहौर में पास हुई जिसमें टू नेशन थ्योरी का कॉन्सेप्ट दिया गया था और उसके मुताबिक मुसलमानों को जो मेजोरिटी वाले इलाके थे वो मुसलमानों को दे देनी चाहिए ताकि मुसलमान वहाँ पे आज़ादी से रह रह सकें। हिंदू अखबारात ने इसका खूब मजाक उड़ाया और हिंदू लीडरों ने भी इसे खूब तनकीद की और इस इस लाहौर resolution को, इस करारदाद लाहौर को करारदाद पाकिस्तान कहना शुरू कर दिया मुसलमानों को टॉन्ट करने के तौर पे, और मुसलमानों ने उनका नाम ही एक्सेप्ट कर लिया और उसके बाद लाहौर resolution को पाकिस्तान resolution यानी करारदाद पाकिस्तान ही कहना शुरू कर दिया। तेईस मार्च उन्नीस सौ चालीस को आज भी योम पाकिस्तान मनाया जाता है करारदाद पाकिस्तान की याद में। उन्नीस सौ चालीस में Quaid e azam ने डॉन अखबार की बुनियाद रखी दिल्ली में, और डॉन अखबार जो है सबसे ज़्यादा पाकिस्तान में बिकने वाला इंग्लिश अखबार बन गया। और इसने मुस्लिम लीग का जो वर्जन था पूरे बर्रे-सग़ीर में रखने में, सबके सामने रखने में बहुत काम किया। और ये बाद में it became the largest English language newspaper of Pakistan. 1944 में वर्ल्ड वार टू में जब जर्मनी और जापान एक साइड पे थे और जर्मनी तकरीबन सारे ही यूरोपीय ममालिक को शिकस्त दे चुका था और उस वक्त सिर्फ बरतानिया लड़ रहा था और अंग्रेज़ों का तसल्लुत जो था वो, वो बहुत कम हो चुका था ऑन सब कॉन्टिनेंट। तब जिन्ना और गांधी दोनों आपस में डिस्कस कर रहे थे एंड गांधी चाहते थे कि किसी तरीके से अंग्रेज़ों को सिर्फ यहाँ से निकाला जाए और मुसलमान और हिंदू मिल के यहाँ पर हुकूमत बनाएं। और Quaid e azam तब भी इस बात पे खड़े थे कि मुसलमानों के लिए अलहदा ही वतन होना चाहिए, हम आपका साथ तब देंगे अगर मुसलमानों के लिए एक अलहदा वतन बनता है, क्योंकि वो जान चुके थे कि कांग्रेस सिर्फ हिंदुओं के लिए काम करती है और उनका मंसूबा ये है कि अंग्रेज़ों के निकल जाने के बाद हिंदुस्तान पे कब्ज़ा कर लिया जाए और मुसलमानों को उनका हक देने के बजाय उनको दबा के रखा जाए। सो वर्ल्ड वार टू के मौका पर गांधी और जिन्ना में टू वीक्स टॉक्स हुई, लेकिन उनका भी कोई रिज़ल्ट ना निकला। दो कौमी नज़रिया, दो कौमी नज़रिया या टू नेशन थ्योरी, ये इसके मुताबिक मुसलमान और हिंदू इकट्ठे नहीं रह सकते और ये वही नज़रिया था जिसकी बुनियाद पर पाकिस्तान बनाया गया। उन्नीस सौ सैंतीस के प्रोविंशियल इलेक्शन में मुसलमानों को सिर्फ 4.4 यानी चार इशारिया चार वोट मिले, जबकि 1946 के इलेक्शन में मुसलमानों ने पाकिस्तान की कंपेन खूब तरीके से की और उन्नीस सौ छियालीस के इलेक्शन में पचहत्तर फ़ीसद मुस्लिम वोट था वो मुस्लिम लीग को मिला और इस चीज़ ने ज़ाहिर किया कि मुस्लिम लीग ही मुसलमानों की वाहिद नुमाइंदा जमात है और वो इक्वली राइट रखती है पाकिस्तान का मुतालबा सामने रख। और इससे ये साबित हुआ कि चूँकि मुस्लिम लीग पाकिस्तान के नारे पे काम कर रही थी तो अब मुसलमानों की ज़रूरत है एक अलहदा वतन जिसका नाम पाकिस्तान होगा। और मुसलमानों को अर्ज किया गया that Hindus will not let them live independently, उनको कभी भी आज़ाद नहीं रहने देंगे। तो इस वजह से मुस्लिम लीग जीत गई और मुस्लिम लीग ने साबित किया कि वो ही मुसलमानों की एक वाहिद नुमाइंदा जमात है बर्रे-सग़ीर में। मलका बरतानिया की तरफ से, गवर्नमेंट ऑफ इंग्लैंड की तरफ से बहुत से वफद आते रहे, बीच में क्रिप्स क्रिप्स आए, वहाँ पर कबीना मिशन प्लान एंड डिफरेंट आते रहे। फाइनली उसके बाद सम अप करते हुए माउंट बैटन प्लान लास्ट पे आया। माउंट बैटन को ट्वेंटी फोर्थ मार्च 1947 में वाइसराय बना दिया गया हिंदुस्तान का। उन्हें कंप्लीट पावर दे के भेजी गई कि वो हिंदुस्तान को भारत और पाकिस्तान में डिवाइड कर दें। जिन मेजोरिटी इलाके में मुसलमान रहते हैं वहाँ पर मुसलमानों को दे दिए जाएँ और जो हिंदू के इलाके थे वो हिंदुओं को दे दिए जाएँ। लॉर्ड माउंटबेटन ने बहुत ही मुसलमानों के साथ ज़्यादती की, बहुत से मुसलमान अक्सरियती इलाके जो थे वो भी हिंदुओं को दे दिए, वो भी भारत में शामिल कर दिए। दो जून 1947 को first plan was given by viceroy to subcontinent leaders. बर्रे-सग़ीर के जो हिंदू और मुसलमान दोनों लीडर थे उनको दो जून को एक प्लान मिला जो कि ब्रिटिश गवर्नमेंट की तरफ से था। पंद्रह अगस्त तक हम बर्रे-सग़ीर को दो हिस्सों में तकसीम कर देंगे। मुस्लिम मेजोरिटी एरियाज़ जिसमें बंगाल, पंजाब, सिंध और बाकी एरियाज़ आते हैं वो मुसलमानों को दे दिए जाएंगे, जबकि जो बाकी एरियाज़ जिसमें हिंदू मेजोरिटी है वो हिंदुस्तान को दे दिए जाएंगे।
जब Pakistan और भारत बने तो तब मिस्टर जिन्ना ने बाकी लीडर्स की तरह स्पीच की और अपनी स्पीच का अख्ताम Pakistan जिंदाबाद के साथ किया, जो कि उनकी स्पीच में शामिल नहीं था। लियाकत अली खान की ब्रिटिश गवर्नमेंट को स्पेशल रिक्वेस्ट करने के बाद Muhammad Ali Jinnah was appointed as the first Governor General of Islamic Republic of Pakistan. उन्होंने तकरीबन एक डेढ़ साल काम किया, स्टेट बैंक का इफ्तिताह किया, स्टेट बैंक बनाया, Pakistan को यूनाइटेड नेशन में मेंबर बनवाया, Pakistan के रिलेशंस कायम किए with China and different countries. Many years later Mountbatten stated that if he has known. अब लॉर्ड माउंटबेटन किस तरह से हिंदुओं का साथ दे रहे थे, उनकी एक स्टेटमेंट से आपको पता चलता है कि Quaid e azam Muhammad Ali jinnah के वफात के बाद लॉर्ड माउंटबेटन ने कहा कि अगर हमें पता होता है कि जिन्ना जो हैं वो फिज़िकली इतने बीमार हो चुके हैं तो मैं Pakistan बनाने की बात को टालता रहता, यहाँ तक कि उनकी वफात हो जाती और वो कभी भी इनको आज़ादी ना देता। इससे ये शो होता है कि वो कभी भी आज़ादी नहीं देना चाहते थे और Quaid e azam ही वाहिद इंसान थे जिन्होंने अपने हक पे खड़े होकर Pakistan लिया। Quaid e azam Muhammad Ali jinnah को टीबी था काफ़ी अरसे से, उनके सिर्फ डॉक्टर्स जानते थे। इस बात को बहुत खुफिया रखा गया था क्योंकि Quaid e azam भी जानते थे अगर ये उनकी बीमारी को रिवील कर दिया गया तो कांग्रेस और लॉर्ड माउंटबेटन मिल के Pakistan बनने का प्लान जो है उसको डिले करते जाएंगे और Pakistan नहीं बनने देंगे। Pakistan बनने के बाद उनकी तबीयत मज़ीद बिगड़ती गई, उन्हें टीबी हो चुका था due to smoking. Muhammad Ali Jinnah was died on ten twenty P M in Karachi. उनकी हॉस्पिटल जाते हुए उनकी एम्बुलेंस से अचानक पेट्रोल ख़त्म हो गया, फिर दूसरी एम्बुलेंस बुलाई गई। इस दौरान उनकी तबीयत बहुत ख़राब थी एंड ही वाज डाइड। और उनकी वफ़ात के करीब उनके पास सिर्फ फातिमा जिन्ना थी। फातिमा जिन्ना ने उनके ऊपर एक बुक भी लिखी, माय ब्रदर। सो एक अजीम लीडर ग्यारह सितंबर उन्नीस सौ अड़तालीस को इकहत्तर साल की उम्र में पूरे Pakistan को एक रोता हुआ छोड़ के चला गया। This is end of the video. I hope कि आपको कुछ ना कुछ नई बात मिलने मिली होगी। And if you like this video don't forget to subscribe our channel and click the bell icon. अल्लाह हाफिज़।